आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि वायरलेसली आप कैसे अपने मोबाइल की स्क्रीन को laptop की स्क्रीन पर प्रोजेक्ट कर सकते हैं और इसमें मोबाइल डाटा की भी कोई ज़रूरत नहीं है। इस मेथड से हमें अपने मोबाइल की स्क्रीन laptop की बड़ी स्क्रीन पर दिखाई देगी। हम आराम से किसी पीडीएफ को पढ़ सकते हैं, मूवीज़ देख सकते हैं, फ़ोटोज़ देख सकते हैं, वीडियोज़ देख सकते हैं जो कि हमारे मोबाइल में है। यही तरीका मैंने smart tv के लिए बता रखा है कि कैसे आप अपने मोबाइल की स्क्रीन को smart tv की स्क्रीन पर देख सकते हो और उस वीडियो का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर हम किसी भी चीज़ को जैसे कि यूट्यूब, गूगल मीट या फिर किसी और ऐप को डायरेक्टली हम अपने laptop में चलाते हैं तो नेट ज़्यादा खर्च होता है। वहीं अगर मोबाइल की स्क्रीन को laptop की स्क्रीन से connect करके किसी ऐप को या फिर यूट्यूब या फिर गूगल मीट पे हम अपनी क्लास लेते हैं तो इसमें डाटा चार्जेस कम लगते हैं। पहले मैं आपको laptop में बताता हूँ कि laptop में क्या करना होता है। हमें यहाँ पे सर्च बार में प्रोजेक्शन टाइप करना है। यहाँ पे ये आ गया है प्रोजेक्शन सेटिंग। प्रोजेक्शन की जो सेटिंग है उसे ऑन करके launch the connect app to project to the PC, इस पर क्लिक करना है और हमें laptop में बस इतना ही काम करना है। उसके बाद जो फंक्शन है वो मोबाइल में होगा। मेरे पास ये वीवो का पुराना मॉडल है। आजकल जो नए मोबाइल आ रहे हैं उनमें ये यहाँ पे जो नोटिफिकेशन बार आता है उसमें जो आइकन्स बने हुए रहते हैं उसी में से ही एक आइकन होगा जिसमें लिखा होगा कि कास्ट या फिर smart mirroring जैसा कुछ लिखा होगा, आप उस पर connect कर सकते हो। पर ये जैसे कि ये पुराना मॉडल है तो उसमें क्या है, सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाके यहाँ पे नीचे वाईफाई डिस्प्ले का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है, ये वाईफाई डिस्प्ले पे, और वाईफाई डिस्प्ले को ऑन करना है। वाईफाई डिस्प्ले ऑन करने के बाद ये हमसे वाईफाई की सेटिंग मतलब वाईफाई को ऑन करने के लिए कहेगा। हम यहाँ पे इसे अलाउड करेंगे वाईफाई के लिए। वाईफाई अलाउड करते ही यहाँ पे हमें अपना जो डेस्कटॉप है उसका नाम दिखाई देगा। तो यहाँ कुछ नहीं करना है, बस बैक कर देना है। अब वापस से वाईफाई डिस्प्ले की जो स्क्रीन है उस पर आ जाओगे और इसे ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद यहाँ पे अपने आपको अपने पीसी का नाम दिखाई देगा, पीसी या फिर laptop जो भी है उसका नाम दिखाई देगा और उस पर क्लिक करना है। यहाँ पे कनेक्टिंग दिखाई दे रहा है और यहाँ पे कनेक्टेड दिखाई दे गया है और ये स्क्रीन जो है वो कनेक्ट हो चुकी है।
अब आप जो मोबाइल में फंक्शन करोगे जो भी, वो आपको आपकी laptop की स्क्रीन पे दिखाई देगा। जैसे कि मैं इसमें कुछ भी ओपन करता हूँ, जैसे मैं अपना यूट्यूब चैनल ओपन कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं अपना यूट्यूब चैनल ही ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। आपको साथ के साथ ये सब laptop की स्क्रीन में भी दिखाई देगा। आप जो भी चलाओगे आपको उसे अच्छे से चला सकते हो, आपको आवाज़ भी अच्छी खासी सुनाई देगी। ये सब कुछ laptop की स्क्रीन में दिखाई दे रहा है। तो ये बड़ा ही अच्छा अच्छा मेथड है। आप जैसे क्या होता है, मोबाइल की स्क्रीन है वो थोड़ी छोटी होती है, और वहीं अगर हमें कोई पीडीएफ पढ़नी है या फिर अपना कोई काम करना है या फिर कोई मूवी भी देखनी है तो उसे मोबाइल में डाउनलोड करो आराम से, और इस मेथड के थ्रू आप उसे connect कर सकते हो laptop से और ईज़िली आप उसे देख सकते हो। आज की वीडियो में बस इतना ही। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।